इस लड़ाई में जरा भी पीछे नहीं है लेकिन इन सब के बीश हर देश वासी अब इस संकल से भी भरा हुआ है कि इस आपदा को इस आपदा को अउसर में परिवर्ति करना है इससे हमें देश का बहुत बड़ा तर्निंग पॉइंट भी बना रहा है यह तर्निंग पॉइंट क्या है आत्म निर्भर भारत सेल्फ रिलाइंट इन्डिया आत्मंदिर्भरता का सेल्फ रिलाइंट का यह भाव बर्सों से हर भारतिय ने एक एस्पिरेशन की तरफ जिया है लेकिन फिर भी एक बड़ा काश एक बड़ा काश हर भारतिय के मन में रहा है मस्तिस्क में रहा है यह काश क्या है काश हम मेडिकल एक्विप्मेंट के खेतर में हात्मंदिर भर होते काश हम डिफेंस मेनुफेक्चरिंग में हात्मंदिर भर होते काश हम कोल और मिनराज के सेक्टर में हात्मंदिर भर होते काश हम एडिवल ओईल में फर्टिलाइजर्स के खेतर में हात्मंदिर भर होते काश हम electronic manufacturing में हाथ मंदिर पर होते काश हम solar panels, batteries और chip manufacturing में हाथ मंदिर पर होते काश हम aviation sector में भी हाथ मंदिर पर होते ऐसे कितने सारे काश, अंगिनत काश हमेजा से हर भारतिये को जप्जोरते रहे हैं चाथ क्यों एक बहुत बड़ी बज़र रही है कि बीते पांच-छे वर्षों में देश की नीती और रीती में भारत की आत्मनिर परता का लक्ष सर्वो परी रहा है अब कोरोना क्राइसिस ने हमें इसकी गती और तेज करने का सबक दिया है इसी सबक से निकला है आत्मनिर्भर भारत अब्यान साथियों हम देखते हैं परिवार में भी संतान बेटा हो या बेटी अठारा बिश साल का हो जाता है तो माबाप उसे सबसे पहले कहते हैं कि अपने पैरों पर खड़े रहना सीखो हर परिवार में सुनाओगा आप जो मिझे सुन रहे समने सुनाओगा कि अठारा बिश साल की उमर में उनके माबाप में उनको कहा होगा कि बेटे बेटी अब अपने पैरों पर खड़े रहना सीखो एक तरह से आत्म निर्भर भारत का पहला पाठ परिवार से ही शुरू होता है भारत को भी अपने पैरों पर ही खड़े होना होगा साथियों आत्म निर्भर भारत अभ्यान का सीधा सा मतलब है कि भारत दूसरे देशों पर अपनी निर्भरता कम से कम करे हर वो चीज जिसे इंपोर्ड करने के लिए देश मजबूर है वो भारत में ही कैसे बने भविश में उनी प्रोड़क्स का भारत एक्सपोर्टर कैसे बने इस दिशा में हमें और तेजी से काम करना है इसके अलावा हर वो सामान जो भारत का लगू उद्यमी बनाता है हमारे हैंडिक्रेप वाले जो सामान हमारे सेल्फ हेल्फ ग्रूप से जुड़े करोडों गरीब बनाते हैं जो दसकों से हमारी हां बनता रहा है गलियों मौनलों में बिता रहा है उसे छोड़कर विदेश से वही सामान मंगाने की प्रभूति इस पर भी हमने आत्मसयम बरतना है हमें नियंत्रन करना है हम इन छोटे छोटे व्यापार करने वाले लोगों से केबल चीजी नहीं करेते पैसे ही नहीं देते उनके परिश्रम को उरस्पूत करते है मान सम्मान बढ़ाते है कभी सोच ना आप मर्सिडिस गाड़ी लेकर के जा रहे हैं और फुटपांट पर छोटी चीज बेचने वाले की चीज आपने उतर करके खरी दी वो पैसे नहीं गिनेगा वो उसकी चाती फुल जाए कि देखे मर्सिडिस गाली वाला भी फुटपांट पर मैं बढ़े बढ़ा हूं लेकर उतर करके मेरे से समान खरीद रखा है उसकी जिन्दगी कोई धाकत मिलता है उसको सम्मान मिलता है हमें इस बात का अंदाज़ा भी नहीं होता है कि इससे उनके दिल पर कितना प्रभाव पड़ता है वो कितना घर्ब मैसुस करता है इसलिए अब अपने लोकल के लिए वोकल होने का समय है हर गाउं, हर कद्वे, हर जिले, हर प्रदेश, पूरे देश को आत्मंदिर भर करने का समय है साथियों सालों पहले, तस्वकों पहले स्वामी विवेकानन जी ने एक पत्र लिखा था, उस पत्र में उन्होंने लिखा था the simplest method to be work upon at present is to induce Indians to use their own produce and get markets for Indian hardware in other countries Swami विवेकानन जी का बता है ये मार्ग post-Covid world में भारत की प्रेरणा है अब देश प्रान कर चुका है और देश कदम भी उठा रहा है आत्मा निर्भर भारत अभ्यान के राहत जिन बड़े reforms की गोस्णा की गई है उनको तेजी से जमीन पर उतारा जा रहा है MSMEs की definition सानों से लटकी हुई बात इन्वेस्मेंट की फास्ट ट्रेकिंग के लिए प्रोजेक्ट डेवलप्मेंट सेल्स का गटन हो ऐसे अनेक कारिया पहले ही हो चुके है अब तमाम सेक्टर्स खासकर कोल और माइनिंग के सेक्टर को अधित कॉम्पिटिटिव बनाने के लिए जो reforms एनाउंस हुए है उसका भरपूर फाइदा उठाने के लिए उद्योग जगत आए आगे आए मेरे युवा साथी अप आगे आएं साथियों किसानों और रूरल एकानॉमी के लिए जो निर्ने हाल में हुई है उन्होंने एग्रिकल्सेट एकानॉमी को बरसों की गुलामी से मुक्त कर दिया है सच्ची आजादी किसानों को मिली है अब गारत के किसानों को अपने प्रोड़क्ट अपनी उपज देश में कही पर भी बेचने की आजादिम मिल गई है A.P.M.C. Act, Essential Commodities Act उसमें जो संसोधन किये गए हैं किसानों और इंडस्टी के बीच पार्टनर्शिप का जो रास्ता खोला गया है उससे किसान और रूरल एकोनामिक काया कल्प होना ताय है इन फ्रैसलों ने किसान को एक प्रोडूसर के रूप में और उसकी उपज को एक प्रोड़क्ट के रूप में पैचान दी है साथ क्यों चाहे किसानों के बैंक खातों में सीधे पैसे ट्रांसफर करना हो चाहे MSP का फैसला हो उनकी पैंशन की योजना हो हमारा प्रयास किसानों को ससक्त करने का है अब किसानों को एक बड़ी मार्केट फोर्स के तौर पर विक्सित होना में सहायता की जा रही है साथ क्यों लोकल प्रोडस्ट के लिए जिस क्लस्टर बेज एप्रोच को भारत में बढ़ावा जिया जा रहा है उसमें भी सभी के लिए अवसर भी मोजूद है जिन जिलों जिन ब्लॉक्स में जो पैदा होता है वहीं आसपास इन से जुड़े क्लस्टर विक्सित किये जाएंगे जैसे पस्टिम मंगाल में जूट किसानों के लिए पांस में ही जूट आधारित उद्योगों को और मजबुती दी जाएगी फॉरेस्ट प्रोड्यूस की अपार संपदा जुटाने वाले आधिवासी साथ्जोगों को उनके छेत्र में ही आधुनिक प्रोसेसिंग उनिट्स उप्लब्द कराई जाएगी इसके साथ ही बांबू और और और्गनिक प्रोड़स के लिए भी क्लस्टर्स बनेंगे सिक्किम की तरह पूरा नौर्थ इस्ट और्गनिक खेती के लिए बहुत बड़ा हब बन सकता है और्गनिक कैपिटल बन सकता है ICC के साथ जुड़े आप सभी वैपारी अगर खान ले तो नौर्थ इस्ट में और्गनिक फार्मिंग बहुत बड़ा अंदोलन बन सकता है आप उसकी ग्लोबल पहचान बना सकते हैं आप अगर चाहें तो और्गनिक प्रोड़क को ले करके ग्लोबल मार्केट पर चाह सकते हैं साथ क्यों आप सभी नौर्थ इस्ट पुर्वी भारत में इतने दसकों से काम कर रहे हैं सरकार ने जो तमाम कदम उठाए हैं इनका बहुत बड़ा लाप इस्ट और नौर्थ इस्ट के लोगों को होगा मैं समझता हूँ कि कोलकता भी खुद फिर से बहुत बड़ा लीडर बन सकता है अपने पुराने गवरों से प्रेणा लेते हुए भविश में कोलकता पूरे खेत्र के विकास का नेत्रुत्व कर सकता है आप से बहतर और कौन जानता है कि जब स्रमिक पुर्व के संपत्ति पुर्व की संसाधन पुर्व के तो इस खेत्र का विकास कितनी तेजगती से हो सकता है साथियों पांच साल बाद यानि वर्ष दो हजार पचीश में आपकी संस्ता अपने सो वर्ष पूरे करने जा रही है वहीं वर्ष दो हजार बाईस में देश की आजादी के 75 वर्ष पूरे होने जा रही है ये आपकी संस्ता के लिए आपके प्रतेख सदस्य के लिए आपकी कोई भी अउद्योगी काई हो या व्यपारी काई हो बहतरीन समय है एक बड़ा संकल पलेने का मेरा आपसे आग्रह है कि आत्म निर्भर्व भारत अभ्यान को चरितार्थ करने के लिए ICC भी अपने स्तर पर पचांसो नए लक्ष ताय करेंगे ये लक्ष संस्ता के भी हो इससे जुड़े हर उद्योग और व्यापारी की काई के भी हो और हर व्यक्ति के भी हो अब जीतना अपने लक्ष की और आगे बढ़ेंगे उतना ही ये अभ्यान पुर्वी भारत में नौर्थ इस्ट में आगे बढ़ेगा जो देश को भी आगे लेड़ जाएगा साथियों मेनिफेक्टरिंग में बंगाल की एतियाशिक सेस्टा को हमें पुनर्जिवित करना रहे होगा हम हमेशा सुनते आये हैं वाट बंगाल थिंग्स तुड़े इंडिया थिंग्स टुमरो हमें इससे प्रेना लिते हुई हैं हम सब को मिल करके आगे बढ़ना होगा ये समय इंडियन एकोनामी को कमान एंड कंट्रोल से निकाल कर प्लग एंड प्ले की तरफ ले जाना है ये समय कंजर्वेटिव एप्रोच का नहीं है बलकि आगे बढ़कर बोल्ड डिसिजन्स का है बोल्ड इन्वेस्टमेंट्स का है ये समय भारत में एक ग्लोबली कंपेटिटिव डॉमेस्टिक सप्लाई चेन तयार करने का है इसके लिए उद्योग जगत को अपनी मोजुदा सप्लाई चेन के सभी स्टेक होल्डर्स को संकट से निकालने में मदद भी करनी है और वैल्यू एडिशन में उनकी हैंड होल्डिंग भी करनी है साथियों आत्म निर्भर भारत भ्यान में आगे बढ़ते हुए और कोरोना काल से संगर्स करते हुए आज आपने इस एडिएम में जो पीपल प्लैनेट एंड प्रॉफिट का भी से उठाया गया है वो भी बहुत महत्वपूर है कुछ लोगों को लगता है कि ये तीनों एक दूसरे के अपोजिट है विरोधाबाशी है लेकिन ऐसा नहीं है पीपल प्लैनेट एंड प्रॉफिट एक दूसरे से इंटरलिंक है ये तीनों एक साथ फ्रिश कर सकते हैं को एक्जिस कर सकते हैं मैं आपको कुछ उधान दे कर समझाता हूँ जैसे भारत में हमने लेडी बल्ब का एक बहुत बड़ा अभियान चलाया अब ये लेडी बल्ब अपने आपे बड़ा प्रेरक उधार है पांच-छे वर्स पहले एक लेडी बल्ब साड़े तीनसों रुपिये से भी जादा में मिलता था आज वही बल्ब पच्चामास रुपिये तक में मिल जाता है आप सोची है कीमत कम होने से देश भर में करोडो करोडो के संख्या में LED बल्ब गर-गर पहुँचे हैं स्ट्रीट लाइट्स में लग रहे हैं ये कॉंटिटी इतनी बड़ी है कि इससे उत्पादन की लागत कम हुई है और प्रॉफिट भी बड़ा है इससे लाग किसको मिला है पीपल को आम देश वाजी को जिसका बिजली का बील कम हुआ है एक मुटा मुटा अंदाज में लगा सकता हूँ आज प्रतिवर्ष एवरियर देश वाजियों के करीब करीब 19,000 करोड रुपिये पीजली के बिल में LED की वज़े से बच रहे हैं 19,000 करोड रुपिये आपके जेब में बचना ये बचत गरीब को हुई है ये बचत देश के मद्यमबर को हुई है और लगातार होने वाली है इसका लाग प्लैनेट को भी हुआ है सरकारी एजन्सियों ने जितने LED बल्ब कम किमत पर बेचे हैं अकेले उससे ही हर साल करीब करीब 4 करोड टन कारबन डायोकसाइड का एमिशन कम हुआ है यानि प्राफिट दोनों को है दोनों के लिए विन विन सिचुएशन है उत्पादक भी कमाता है विकराता भी कमाता है और खरीदार भी कमाता है और प्लैनेट का तो भला हुआ हुआ है अगर आप सरकार की अन्य वोजनाव और फैसलों को भी देखें तो पीते 5-6 वरसों में पीपल, प्लैनेट एंड प्रफिट का ये कंसेप्ट जमीन पर और मजबुत हुआ है अब जैसे अभी आपने भी देखा है कि कैसे सरकार का बहुत ज़्यादा जोर इन्लेंड वोटरवेज पड़ा है हल्दिया से बनारस तक तो वोटरवेज चालू हो चुका है अब मैं बनारस का एंपी हो इसलिए मुझे आपसे जुड़े भी आरत भी आता है अब वो चालू भी हो चुका है अब नौर्थ इसमें भी वोटरवेज बढ़ाये जा रहा है इन वोटरवेज से पीपल का फायदा है क्योंकि इससे लोजिस्टिस का खर्च कम होता है इन वोटरवेज से प्लैनेट का भी फायदा है क्योंकि इससे इंधन कम जलता है और हमें ये भी नहीं बुलना चाहिए कि ये पैट्रोल डिजल के इंपोर्ट को कम करेगा रोड पर ट्रेफिक कम करेगा सामान सस्ते में पहुचाएगा सामान सस्ता मिलेगा सौटे सुरूच से जल्दी पहुचेगा खरीदने वाले और बेचने वाले दोनों को इसमें प्रॉफिट ही प्रॉफिट है यहने पीपल भी है प्लैनेट भी है प्रॉफिट भी है साथ यो भारत में एक और अभ्यान अभी चल रहा है देश को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने का इसमें पीपल, प्लैनेट और प्रॉफिट तीनों ही भी से एड्रेस होते हैं विशेश कर पस्चिम मंगाल के लिए तो ये बहुत ही फायदेमंद है इससे आपके हाँ जूट का कारोबार बढ़ने की संभावना अनेक गुना बढ़ जाती है और मैं तो आप से पूछूँगा क्या आप लोगों ने इसका फायदा उठाया कि नहीं उठाया क्या अब पैकेजिंग मट्रियल नहीं नहीं वेराइटीज नहीं नहीं थेलिये नहीं नहीं पर्स प्लास्टिक की जगा पर जूट से बनाना शुरू किया और नहीं किया एक तरह से मैं कहूंगा ये एक निर्ण है सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ति का एक निर्ण है आप ICC के मेंबर जो उस इलाके में ज्यादा काम करते हैं आपकी तो पांचों उंगलियां घी में है और आपको तो इस मौकर का और फायदा उठाना चाहिए और अगर ये मुका छोड़ देगे तो फिर कौन मदद करेगा सोचिए जब पसिम बंगाल में बना जूट का बैग हर किसी के हाथ में होगा तो बंगाल के लोगों को कितना बड़ा प्रॉफिट होगा साथिओं पीपल सेंट्रिक पीपल ड्रिवन और प्लैनेट फ्रेंडली डेवलप्मेंट के अप्रोच अब देश में गवर्नांस का हिस्सा बन गई है जो हमारे टेकनोलोजी कर इंटर्वेंशन से हैं वो भी पीपल प्लैनेट और प्रॉफिट के विचार के अनुकुली है यूपी आई के माध्यम से हमारी बैंकिक टचलेश, कॉंटकलेश, कैशलेश और 24 बाई सेवान, 365 डेज संभव हो पाई है बी मैप से ट्रांजिक्शन के अब नए नए रेकॉर्ड बन रहे हैं रूपे कार्ड अब गरीब, किसान, मध्यमवर्ग, देश के हर बर्ग का पसंदिद्या कार्ड बनता जा रहा है जब हम आत्मंदिर बर्वारत की बात करते हैं, तो क्यों न गर्व के साथ रूपे कार्ड का इस्तवाल करें साथ क्यों, अब देश में बैंकिंग सेविस का दाइरा उन लोगों तक भी पहुँच पाया है जिनको लंबे समय तक हैव नौट्स की सेड़ी में रखा गया था DBT, JAM, JAM, यानि जन्दन, आधार, मोबाइल के माध्यम से बीना लिकेज करोडो मेनिफरिस तक, करोडो लाभारती तक जरूरी साहता पहुँचाना सम्भव हुआ है जिनको लिए समय तक जरूरी से बीना लिकेज़ देगा पहुआ है